नमश्कार मैं डॉक्टर आशा आज आपको पताने वाली हूं दालचीनी का विश्य सुपयों दालचीनी यदि हमको डाइवटीज है तो दालचीन की चुटकी भर मात्रा आप की डाइवटीज में बहुत फायदे कर सकती है अब उसको लेना कैसे है यदि आपको डायोटीज है आपको जिन जनाट होती है डायोटीज के जो तवाम तरह की सिंटम्स होते हैं मैमोरी वीक होती है मैमोरी लॉस हो जाती है कही बार और आपके निमनेस रहती है पुरे शरीर में ऐसा लगता है कि जानी नहीं रही है तो एक चुटकी दालचीनी आपको कमाल का पड़नाम देगी एक चुटकी दालचीनी शेर में मिलाके अगर आप लेते हैं सुबह शाम उसके उपर से एक ग्लास दूद पी लेते हैं तो आपकी ये जो जंजनाऊत है या आपकी जो nervousness है nervous weakness है, nervous weakness है, थकान है यह सारी चीज़ें आपको इसको लेते ही ठीक हो जाएंगे, आपको इंसोमनी है, नीद नहीं आती है, हाथ पेरों में दर्द रहता है, ठकान रहती है, तो वो सब इन सब चीज़ों से यह जो दालचीनी मैंने बताइए, आपको इस चुटकी के मातरां से वो बहुत बढ़िय आपको रिजर्ट मिलेंगे, एक चुटकी दालचीनी लेने से जो आपका पैंक्रियाज है, वो ओटोमेडिक सिस्टम से इंसुलिन बनाने लग जाता है, आप इसे अजमाएं, आठ और दस दिन तक इसे देखें, फिर उसकी बाद बापिस डायविटेस की जाच करवाएं, आपका जो रेश्यो है डायविटेस का जो आ रहा है, उसे कम ही होगा, यह आप जाच के देख लें, यदि किसी कारण से कम नहीं होता है, तो उसका कारण कुछ और भी हो सकता है, और वैसे देखा जाये तो दालचीनी, आपके ओवराल जो भी डायविटेस सिंड्रोम है, ज इसमें बहुत फाइदा करती है, नमशकार, ऐसी जान कारेयों के लिए आप जोड़े रहे हैं हमारे साथ, नमशकार.